हेलो फ्रेंड तो लेकर आ गए हैं एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके लिए बेस्ट है, ठीक है? और ये बेस्ट तभी होता है जब हम उसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है? तो देखिए कैसे क्वेश्चंस है और उसको किस तरीके से सॉल्व करना है वो चीज़ें हम यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है? तो यहाँ पर क्वेश्चन जो दिया हुआ है थोड़ा सा देखिए देखिए ए की वैल्यू दे दिया है, ए की वैल्यू दिया है माइनस सेवन पॉइंट टू, ठीक है? और डी की वैल्यू भी दे दिया है थ्री पॉइंट सिक्स और ए एन दिया हुआ है सेवन पॉइंट टू, ठीक है? और आपसे पूछ रहा है एन की वैल्यू बताइए, तो सीधा सा है, देखिए ए एन का फॉर्मूला अप्लाई करिए, जो दिया है वहीं से शुरुआत करते हैं। क्या है, ए प्लस ब्रैकेट में n minus one into D, A N की वैल्यू है सेवन पॉइंट टू, ए की वैल्यू है माइनस सेवन पॉइंट टू और यहाँ पे प्लस एन की वैल्यू कितनी है पता करना है, एन माइनस वन और डी की वैल्यू कितना दिया हुआ है थ्री पॉइंट सिक्स। अब देखिए ये सेवन पॉइंट टू माइनस में है तो इस तरफ आएगा इक्वल के, तो सेवन पॉइंट टू पॉजिटिव है, ये सेवन पॉइंट टू इधर पॉजिटिव था, ये वाला जो ए की वैल्यू है वो इस तरफ आया इक्वल के तो पॉजिटिव सेवन पॉइंट टू हो गया, और यहाँ पर n minus one multiple three point six. अब यहाँ देखो seven point two seven point two कितना हो जाएगा, फोर्टीन पॉइंट फोर हो जाएगा, point two point two point four और सेवन सेवन फोर्टीन, और यहाँ पर एन माइनस वन है। अच्छा ये जो थ्री पॉइंट सिक्स है इधर डिवाइड हो जाएगा, थ्री पॉइंट सिक्स से डिवाइड अगर करता हूं मैं, ठीक है, अगर मैं डिवाइड करूं तो कितनी वैल्यू आ जाएगी, ऑब्वियसली फोर आ जाएगा। ये तो मल्टीपल करने पे देखिए छोटा भी अगर कर सकते हैं ना तो आप कर सकते हैं, ठीक है। चाहो तो आप देखो डेसिमल के बाद ये, डेसिमल के बाद ये हट गया, 144 हो गया और यहाँ पे 36 आ गया, यहाँ एन माइनस वन हो गया। अब देखिए 36 फोर या 144 होता है तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं फोर आ गया और यहाँ पे n minus one, minus one इधर आके ऐड हो जाएगा, फोर प्लस वन हो जाएगा एन की वैल्यू, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव आ गया, ठीक, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर आंसर हो जाएगा डी। ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है, जो भी ऐसे क्वेश्चन आएगा उसको इस तरीके से सॉल्व करेंगे। धन्यवाद।